हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इंपॉर्टेंट इंडिया जीके के अंतर्गत भारत के प्रमुख द्वीप एवं द्वीप समूहों के बारे में। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसके अंतर्गत हम आपको बताएंगे भारत के द्वीपों से संबंधित सभी खास जानकारियां जो आपको आगामी परीक्षाओं के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगी। तो चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। आज के इस टॉपिक में हम बात करने वाले हैं भारत के प्रमुख द्वीपों के बारे में। तो सबसे पहले हम बात करेंगे गंगासागर द्वीप के बारे में। देखिए, गंगासागर द्वीप हुगली नदी पर अवस्थित है, ये बात आपको याद रखनी है, और जो पश्चिम बंगाल राज्य में स्थित है। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि गंगासागर द्वीप कहाँ पे है, तो पश्चिम बंगाल में है, और किस नदी पर है, हुगली नदी पर। हम बात करते हैं न्यू मुरे द्वीप के बारे में कि न्यू मुरे द्वीप है ये कहाँ अवस्थित है, तो आपको बता देना है ये पश्चिम बंगाल में अवस्थित है और हुगली नदी पर ये द्वीप अवस्थित है। ये बात भी आपको याद रखनी है। यहाँ पे बस द्वीपों से संबंधित सारे फैक्ट्स मैं क्लियर करूँगा जितने आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं। तो यहाँ पे देखो, गंगा सागर द्वीप में केवल आपको दो पॉइंट याद रखने हैं कि ये पश्चिम बंगाल में हुगली नदी पर है। न्यू मुरे द्वीप की अगर बात करें तो ये, ये भी हुगली नदी पर ही है और पश्चिम बंगाल में है ये भी, ठीक है। न्यू मुरे द्वीप की कुछ विशेषताएं हैं, उनको आप जान लीजिए कि जो न्यू मुरे द्वीप है ये भारत व बांग्लादेश के बीच में अधिकार के लिए क्या है, विवादित है, और वर्तमान में यह द्वीप समुद्र में क्या हो गया है, निमज्जित हो गया है, यानी समुद्र के जल में नीचे दब गया है। आपको याद रखना है, यानी कह सकते हैं इस द्वीप से ऊपर समुद्र का पानी हो गया है, समुद्र के अंतर्गत समाहित हो गया है। क्लियर पॉइंट यहाँ तक। अब बात करते हैं नेक्स्ट अगले द्वीप की। अगला द्वीप है हमारा पंबन द्वीप। पंबन जो द्वीप है ये तमिलनाडु में अवस्थित है। याद रखना, पंबन द्वीप किस राज्य में है, तमिलनाडु में है, और ये मन्नार की खाड़ी में अवस्थित है। ये बात याद रखना है। अगर इसकी स्थिति, एग्जैक्ट स्थिति देखी जाए तो ये तमिलनाडु की जो मन्नार की, तमिलनाडु में जो मन्नार की खाड़ी है उसमें ये अवस्थित है। तो पंबन द्वीप के बारे में कुछ विशेषताएं हैं, फैक्ट्स हैं, उनको भी जान लीजिए कि पंबन द्वीप को रामेश्वरम द्वीप के नाम से भी जाना जाता है। ये रामेश्वरम द्वीप के नाम से भी प्रसिद्ध है पंबन द्वीप। और इसके अंतिम छोर पर धनुषकोडी गांव बसा हुआ है। याद रखना है कि धनुषकोडी गांव है वो किस द्वीप पर बसा हुआ है, तो पंबन द्वीप पर बसा हुआ है, जिसको हम रामेश्वरम द्वीप भी कहते हैं। बात करते हैं नेक्स्ट अगले पॉइंट में आदम के पुल के बारे में, जिसको हम एडम ब्रिज भी कहते हैं। तो एडम ब्रिज कहाँ पर है, तमिलनाडु में है, ये आपको याद रखना है। तमिलनाडु राज्य में है एडम ब्रिज, आदम का पुल, और ये भी मन्नार की खाड़ी में अवस्थित है। ये बात आपको याद रखनी है। अब इसके बारे में कुछ फैक्ट्स हैं, उनको देख लीजिए कि आदम के पुल को हम क्या कहते हैं, एडम ब्रिज भी कहते हैं या राम सेतु भी कहते हैं, यानी आदम का जो पुल है एडम ब्रिज और राम सेतु के नाम से जाना जाता है। और इससे संबंधित एक और फैक्ट है, वो भी आप याद रखना कि यह जो आदम का पुल है ये तमिलनाडु के धनुषकोडी से प्रारंभ होकर श्रीलंका के तलाईमन्ना द्वीप तक अवस्थित है। ये बात आपको याद रखनी है कि जो आदम का पुल है, जिसको हम राम सेतु भी कहते हैं, ये श्रीलंका और भारत के बीच में एक पुल है जिसको भगवान श्री राम ने बना बनाया था, जिसको हम आदम का पुल या एडम ब्रिज या राम सेतु के नाम से जानते हैं। तो याद रखना कि ये जो किस द्वीप से प्रारंभ होता है, तो आपको पता होना चाहिए कि ये जो श्रीलंका का तलाईमन्ना द्वीप है ये वहाँ तक जाता है। कौन सा द्वीप, आदम का पुल, ठीक है, ये बात याद रखनी है। अब देखिए नेक्स्ट अगले पॉइंट की बात करें हम, अगला जो द्वीप है वो है हमारा श्रीहरिकोटा द्वीप। बहुत ही इंपॉर्टेंट द्वीप है ये, और श्रीहरिकोटा जो द्वीप है ये आंध्र प्रदेश राज्य में अवस्थित है, ये बात आपको याद रखनी है। इस द्वीप के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट बातें आप जान लीजिए। जो श्रीहरिकोटा द्वीप है ये पुलिकट झील के समीप स्थित है और यह द्वीप पुलिकट झील को बंगाल की खाड़ी से क्या करता है, अलग करता है। ये बात याद रखना, ये पुलिकट झील है, ये बंगाल की खाड़ी है यहाँ पे, और यहाँ पे ये कौन सा द्वीप है, श्रीहरिकोटा द्वीप है जो आंध्र प्रदेश राज्य में अवस्थित है। यहाँ यानी श्रीहरिकोटा द्वीप पर भारत का उपग्रह प्रक्षेपण केंद्र यानी सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र स्थित है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा जाता है कि सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र कहाँ अवस्थित है, तो श्रीहरिकोटा द्वीप पर अवस्थित है आंध्र प्रदेश राज्य में। बात करता हूँ नेक्स्ट अगले पॉइंट की, तो अगले पॉइंट की तरफ चलने से पहले हम देख लेते हैं जिन द्वीपों के बारे में पढ़ा है उनकी अवस्थिति देख लेते हैं। देखिए ये यहाँ पे आपको दिख रहा है कि ये जो अपना ये एरिया दिख रहा है ये पश्चिम बंगाल का एरिया है और यहीं पर ये गंगासागर द्वीप और न्यू मुरे द्वीप है। अभी हमने श्रीहरिकोटा द्वीप के बारे में पढ़ा था, ये श्रीहरिकोटा द्वीप है जो आंध्र प्रदेश राज्य में अवस्थित है। ये मन्नार की खाड़ी है इस जगह पे, और इसी मन्नार की खाड़ी में आपको पता होना चाहिए, अभी हमने दो द्वीपों के बारे में पढ़ा था कि ये तो पंबन द्वीप हो गया और जो ये आपको यहाँ पे दिख रहा है ये हो गया हमारा आदम का पुल। इसको हम क्या कहते हैं, आदम का पुल कहते हैं, जो तमिलनाडु राज्य में अवस्थित हैं। ठीक है, अभी इन्हीं द्वीपों के बारे में हमने पढ़ा है और आगे और पढ़ते हैं नेक्स्ट अगले द्वीपों के बारे में। नेक्स्ट अगला द्वीप है हमारा व्हीलर द्वीप। व्हीलर द्वीप देखिए उड़ीसा राज्य में अवस्थित है ये, और किस नदी पर है ये, ब्राह्मणी नदी पर अवस्थित है। इसको बात को याद रखना है। वर्तमान में जो व्हीलर द्वीप है इसका नाम क्या रख दिया गया है, अब्दुल कलाम द्वीप रख दिया गया है, ये भी बात याद रखना है। और जो व्हीलर द्वीप अपने मिसाइल परीक्षण के कारण क्या रहता है, चर्चा में रहता है हमेशा, याद रखना है। यहाँ से काफ़ी मात्रा में कह सकते हैं कि बहुत ज़्यादातर जो मिसाइलों को परीक्षण है वो व्हीलर द्वीप से ही किया जाता है। नेक्स्ट अगला द्वीप है हमारा विलिंगटन द्वीप, जो केरल राज्य में अवस्थित है और ये केरल के कोच्चि में अवस्थित है, ये बात भी आपको याद रखनी है। ठीक है, बात करते हैं हम नेक्स्ट अगले द्वीप की। अगला द्वीप है हमारा खदियावेट द्वीप, ये गुजरात राज्य में अवस्थित है और किस नदी पर अवस्थित है ये, तो आपको बता देना है कि नर्मदा नदी पर है खदियावेट द्वीप। नेक्स्ट अगला है हमारा अलियावेट द्वीप। देखिए अलियावेट द्वीप है, ये भी कहाँ गुजरात राज्य में अवस्थित है और किस नदी पर है ये, ताप्ती नदी पर अवस्थित है, ये बात भी याद रखनी है। जो अलियावेट द्वीप है ये अपने पेट्रोलियम भंडार के लिए क्या रहता है, क्या रहा था, चर्चा में रहा था एक बार, ये बात भी आपको याद रखनी है। नेक्स्ट अगला है हमारा वेदांत शिवधर द्वीप, और वेदांत शिवधर द्वीप कहाँ पे है, गुजरात राज्य की कच्छ की खाड़ी में अवस्थित है, ये बात आपको याद रखनी है।
नेक्स्ट अगला द्वीप है हमारा साधुबेट द्वीप। ये नर-, गुजरात राज्य में अवस्थित है। ये द्वीप भी साधुबेट द्वीप, और ये किस नदी पर है? ये नर्मदा नदी पर अवस्थित है, ये बात याद रखना है। और साधुबेट द्वीप बहुत ही चर्चित द्वीप है क्योंकि इस द्वीप पर क्या है कि विश्व की सबसे ऊंची जो प्रतिमा है स्टैचू ऑफ यूनिटी अवस्थित है, जो सरदार वल्लभ भाई पटेल की क्या है, प्रतिमा है। ये बात आपको याद रखनी है। बात करते हैं नेक्स्ट अगले द्वीप की। अगला जो द्वीप है हमारा वह है पिरम द्वीप। कौन सा द्वीप है? पिरम द्वीप, जो गुजरात राज्य में अवस्थित है और खंबात की खाड़ी में ये अवस्थित है। आपको याद रखनी है कि खंबात की खाड़ी में है पिरम द्वीप। बात करते हैं नेक्स्ट अगले द्वीप की कि दमनवा द्वीप। देखिए ये दोनों जो द्वीप हैं ये एक तरीके के छोटे-छोटे द्वीप हैं, ये केंद्र शासित प्रदेश में भी आते हैं हमारे। तो देखिए ये गुजरात राज्य में है दमनवा द्वीप, ये भी गुजरात राज्य के अंतर्गत आते हैं और ये काठियावाड़ तट पर अवस्थित हैं, ठीक है, ये बात याद रखनी है। नेक्स्ट है हमारा द्वारका द्वीप। द्वारका द्वीप भी गुजरात राज्य में अवस्थित है और ये अरब सागर तट पर है, कह सकते हैं अरब सागर में है, तटीय द्वीप है, ठीक है। नेक्स्ट अगला है हमारा एल-, एलिफेंटा द्वीप। एलिफेंटा द्वीप महाराष्ट्र में अवस्थित है और ये मुंबई के निकट बसा हुआ है, कह सकते हैं अवस्थित है। नेक्स्ट अगला है हमारा सालसेट द्वीप। ये भी सालसेट द्वीप भी महाराष्ट्र में है, बहुत ही फेमस द्वीप है, इससे संबंधित क्वेश्चन पूछे जाते हैं। देखिए सालसेट जो द्वीप है इस द्वीप पर मुंबई व थाने नगर अवस्थित हैं। ये बात याद रखना है कि मुंबई और थाने नगर किस द्वीप पर बसे हुए हैं, सालसेट द्वीप पर बसे हुए हैं। और जो सालसेट द्वीप है ये भारत की सर्वाधिक जनसंख्या वाला क्या है, द्वीप है, ये बात भी आपको याद रखनी है। बात करते हैं नेक्स्ट अगले पॉइंट में। अगले पॉइंट की तरफ चलने से पहले हम देख लेते हैं मैप में। देखिए ये गुजरात राज्य है हमारा, और गुजरात राज्य में देखिए ये अलियावेट द्वीप है, ये खदियावेट द्वीप है, ये दमन है और ये द्वीप है। फिर आ जाते हैं महाराष्ट्र राज्य में। महाराष्ट्र राज्य में ये सालसेट द्वीप है और ये एलिफेंटा द्वीप है। पॉइंट क्लियर यहाँ तक, ये हमने सभी पढ़ लिए हैं अभी, ठीक है। अब बात करता हूँ नेक्स्ट अगले द्वीपों के बारे में। देखिए व्हीलर द्वीप ये उड़ीसा में है, ये व्हीलर द्वीप है, आपको यहाँ पे दिख रहा है ग्रीन कलर में, ठीक है। अगला जो द्वीप है वो है हमारा माजुली द्वीप। जो माजुली द्वीप है दोस्तों ये ब्रह्मपुत्र नदी पर अवस्थित है, असम राज्य में ये पड़ता है, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए कि माजुली द्वीप कहाँ पर है, असम राज्य में है और किस नदी पर है, ये ब्रह्मपुत्र नदी पर है। माजुली द्वीप के बारे में अगर फैक्ट्स जाने तो इसके इंपॉर्टेंट फैक्ट्स ये हैं कि ये विश्व का सबसे बड़ा क्या है, मध्य, मध्य नदी डेल्टा तंत्र का निर्माण करता है। और इसके अलावा यह एशिया का सबसे बड़ा ताज़े पानी का क्या है, नदी द्वीप है। ये बात आपको याद रखनी है। क्लियर यहाँ तक पॉइंट आपके सारे पॉइंट। अब देखिए नेक्स्ट बात करते हैं हम अगले पॉइंट की। अब बात करते हैं हम विश्व के सबसे बड़े नदी द्वीप के बारे में। देखिए जो माजुली द्वीप है ये एशिया का है, किसका है, एशिया का सबसे बड़ा ताज़े पानी का नदी द्वीप है। अगर हम बात करें विश्व के लेवल पर तो विश्व का सबसे बड़ा जो नदी द्वीप है वो ब्राज़ील का बनावल द्वीप है, जो अरागुआई नदी पर अवस्थित है, अरागुआइया नदी पर अवस्थित है। ये बात आपको याद रखनी है।
अब बात करते हैं नेक्स्ट अगले द्वीपों के बारे में। तो देखिए ये दो द्वीप हैं, अंडमान निकोबार द्वीप समूह, जिसके बारे में मैंने एक विस्तृत वीडियो बना रखी है, आप जाके प्लेलिस्ट में देख सकते हैं भारत दर्शन की श्रृंखला के अंतर्गत, जिसके जिसमें हमने अंडमान निकोबार द्वीप समूह पर और लक्षद्वीप समूह पर एक दो विस्तृत वीडियो बनाई है अलग-अलग, ठीक है, आप उनको पढ़ सकते हैं। केवल यहाँ पे आपको इतना बताया जाएगा इनकी अवस्थिति के बारे में। तो अंडमान निकोबार जो द्वीप समूह है भारत के दक्षिण पूर्व में बंगाल की खाड़ी में अवस्थित है, और लक्षद्वीप समूह की बात करें तो ये भारत के दक्षिण पश्चिम में अरब सागर में स्थित है। ये बात याद रखनी है। ये थे भारत के प्रमुख द्वीप एवं द्वीप समूह। सभी मैंने यहाँ पे आपको विस्तृत रूप से संक्षिप्त रूप में संपूर्ण जानकारी के साथ यहाँ पे बतला दिए हैं। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर अवश्य करना, और आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। और यहाँ पे आपको सारे जो मैप के माध्यम से मिल जाएंगे, सारे द्वीपों की अवस्थिति मिल जाएगी। जैसे माजुली द्वीप के बारे में मैंने भी बताया, तो ये यहाँ पे आपको क्या है, माजुली द्वीप है जो असम राज्य में अवस्थित है, ठीक है। फिर मिलेंगे नेक्स्ट अगली वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा, बाय बाय।